तो नमस्कार बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं मैंने अभी आपके सामने स्क्रीन लगा के रखी है और ये जो स्क्रीन है ये यूपी टेक काउंसलिंग के लिए है। तो काफ़ी सारे बच्चों को जहाँ पे कॉलेज अलॉट नहीं हुआ था, अब हम उनकी चर्चा करते हैं। तो बच्चों, काउंसलिंग जो है हमारी समाप्त हो चुकी है। किसकी समाप्त हुई है बच्चों हमारी काउंसलिंग? हमारी जो काउंसलिंग है बच्चों वो समाप्त हो चुकी है जोसा की। जोसा के बाद सारे बच्चों ने सी सैब में भी ट्राई किया, काफी सारे बच्चों का वहां पे भी एडमिशन नहीं हो पाया है। काफी सारे डिफरेंट स्टेट्स के बच्चे परेशान हो चुके हैं कि सर अब हम एडमिशन कहाँ पे लें। तो बच्चों, कुछ ही दिन पहले मैंने आपको वीडियो शेयर किया था, इसमें एक बच्चे की मैंने चॉइस फिलिंग की थी और मैंने आपको बताया था कि चॉइस फिलिंग मैंने उसको इतनी बेहतर करके दी है कि उसकी रैंक लाखों में भी होगी तो भी उसको कॉलेज यहाँ पर अलॉट होगा, अगर आपकी प्रेफरेंस शीट, अगर आपकी चॉइस फिलिंग सही की गई हो। तो बच्चों, मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि सबसे पहले तो आपको यहाँ पे यूपी टेक्निकल यूनिवर्सिटी की वेबसाइट ओपन करनी है और जिनको भी रजिस्ट्रेशन में और या किसी और बात में आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो मैं नीचे अपना WhatsApp Number भी दे दे रहा हूँ, आप वहाँ पे हमसे अपना जो गाइडेंस है वो ले सकते हैं। तो सबसे पहले बच्चों यहाँ पर आप, मैं सबसे पहले नीचे चला जाता हूँ और एक बार आपको यहाँ जाना होगा बच्चों। देखिए जरा कैंडिडेट लिखा है ना, कैंडिडेट एक्टिविटी बोर्ड, आप यहाँ पे जाएंगे तो कैंडिडेट एक्टिविटी बोर्ड में बच्चों फ्रेश रजिस्ट्रेशन तो ओवर हो चुके हैं, फ्रेश रजिस्ट्रेशन तो है नहीं। अब जिन बच्चों ने यहाँ पर चॉइस फिलिंग की थी उनका रिजल्ट आ चुका है। जैसे बच्चों देखो round two seat allotment result, तो ये round two seat allotment result है। लेट से मान लीजिए हमने किसी का भी राउंड टू सीट अलॉटमेंट कर रखा होगा, तो हम देखते हैं किस तरह से। जैसे मान लीजिए मैंने एक एडमिशन ले लिया, मान लीजिए ये मैंने पहले से बच्चों मैंने पासवर्ड वगैरह सब सेव करके रखा है, तो यहाँ पे मेरे को प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब ये पोर्टल आपका कोई भी ओपन नहीं कर सकता जब तक उसके पास ओटीपी नहीं आएगा, इसलिए आप इस बात से बेफिक्र रहिए कि आपका पोर्टल कोई ओपन कर भी लेगा, ठीक है ना। और ये बच्चों मैंने यहाँ से साइन इन किया, साइन इन करने के बाद यहाँ से ये मांगेगा हमसे ओटीपी, तो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे मैं ओटीपी मंगा लेता हूँ और ये हमारा मोबाइल है, इससे मैं ओटीपी जस्ट आपके सामने ही डालूंगा और ओटीपी डालने के बाद फिर मैं आपसे डिस्कशन वापस स्टार्ट करता हूँ। ओटीपी मैं यहाँ पे पुट कर लूँ पहले, यहाँ पर हमारा ओटीपी है क्यू, उसके बाद सेवन वन एट वन जे, ठीक है। आ, अच्छा, ओटीपी में भी बच्चों को प्रॉब्लम है। बच्चों यहाँ पे जो ओटीपी है ना वो तभी आप टाइप करिए जब अपना आप कंप्यूटर पे कैप्स लॉक ऑन कर लीजिए, क्योंकि सारे लेटर्स आपके कैपिटल होते हैं। तो मैंने यहाँ पर बच्चों ओटीपी यहाँ पे डाल दिया है, तो आप देख सकते हैं कि इस बच्चे के पास जो फील्ड चॉइसेस थी वो सिर्फ बारह थी। ध्यान से देखिए, इस बच्चे के पास जो फील्ड चॉइसेस थी वो कितनी थी सिर्फ बच्चों बारह सिर्फ चॉइसेस थी फील्ड चॉइसेस, और बारह चॉइसेस में ही मैंने इसको कॉलेज अलॉट करा दिया।
और इसने मेरी बात मानी और हमारे अकॉर्डिंग इसने काम किया। और आप देख सकते हैं इसका सीट अलॉटमेंट रिजल्ट, तो इसका सीट अलॉटमेंट रिजल्ट देखो बच्चों कंप्लीट हो चुका है, इसको कॉलेज मिला है। और अगर आप इसका कॉलेज देखना चाहें, अभी मैं इस कॉलेज की एक्सेप्टेंस फीस वगैरह सब जमा करने वाला हूँ, इसलिए मैंने सोचा कि इसका वीडियो भी बना दूँ और आपके साथ इसको शेयर भी कर दूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं इस बच्चे की अब क्या करूँगा, सीट अलॉटमेंट रिजल्ट देखूँगा। ये बच्चों उसका हो गया सीट अलॉटमेंट रिजल्ट। आप देख सकते हैं इस बच्चे को मैंने कौन कौन से कॉलेजेस की चॉइस फिलिंग की थी, मैंने ये आपके साथ लाइव वीडियो शेयर भी किया था। मैंने इस बच्चे के लिए JSS noida शेयर कर रखा था। इसके बाद मैंने इसके कुछ गवर्नमेंट कॉलेजेस डाल रखे थे और इस बच्चे को आईईटी चाहिए, institute of engineering and technology, और इसमें भी मैं इसको ब्रांच कैसे भी करके बताऊंगा कैसे मिलेगी। तो जो भी बच्चे हमको काउंसलिंग सपोर्ट में लेना चाहते हैं वो हमसे बिल्कुल काउंसलिंग सपोर्ट लें और काउंसलिंग सपोर्ट लेकर के अपने डाउट्स को क्लियर करिए और आपको भी बच्चों इसी तरह से कॉलेज अलॉट हो सकता है। तो कॉलेज बच्चों सभी बच्चों को अलॉट हो सकता है, उसमें आपको कोई ऐसी समस्या नहीं है कि आपको कॉलेज ना अलॉट हो। तो देख सकते हैं इस बच्चे की रैंक जो है 2,19,500 समथिंग है, तो भी इसको मैंने JSS noida जो प्राइवेट सेक्टर का AKTU का सबसे टॉप का प्राइवेट कॉलेज है वो मैंने इसको अलॉट कराया है। तो अब ध्यान से देखिए, कॉलेज तो इसको अलॉट हो गया, आप सभी के सामने ये जीता जागता सबूत भी है। इस बच्चे को भी बहुत बहुत बधाइयाँ और देखने वाली जनता को भी शुभकामनाएं। उसके बाद बच्चों मैं यहाँ पे इसकी पे सीट एक्सेप्टेंस फीस पे जाऊंगा और मैं ये तो जनरल कैटेगरी है इसलिए इसकी जो फी, फीस एक्सेप्टेंस है वो 20,000 होगी। उसके बाद मैं इसको बच्चों, अ, फ्लोट कर दूंगा, फ्रीज नहीं करूंगा क्योंकि मेरे को ये कॉलेज नहीं चाहिए, मेरे को तो कोई गवर्नमेंट कॉलेज चाहिए, इसलिए मैं इसको क्या करूंगा, अ, मैं इसको फ्रीज नहीं करूंगा, मैं इसको फ्लोट कर दूंगा। और फ्लोट करने के बाद जो है यहाँ पे ये बच्चा गवर्नमेंट कॉलेज भी एक्वायर कर सकता है। तो आप भी इस तरह से कर सकते हैं चॉइस फिलिंग। तो यहाँ पर बच्चों इस तरह से मैं ये पेमेंट लेट करूंगा, इसलिए अभी मैं आपके सामने ओपन नहीं कर रहा हूँ। अब मैं वापस होम पे चला जाता हूँ और होम पे जाने के बाद मैं वापस डैशबोर्ड पे आ जाता हूँ। तो I think यहाँ तक सारे बच्चों को बहुत अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा कि हमें किस तरह से चॉइस फिलिंग का प्रोसेस कंप्लीट करना है। तो बच्चों मैं पोर्टल वापस ओपन कर लेता हूँ। पोर्टल ओपन करने के बाद आपके पास इस तरह से आप देख सकते हैं यहाँ पर, अ, बीटेक काउंसलिंग 2024 लिखा हुआ है। तो ये आपको इसी लिंक को क्लिक करना है और अपने रिजल्ट को अपडेट करना है, बार-बार देखते रहना है। इसके अलावा बच्चों जो सीयूईटी के थ्रू आपने यूपी, अ, टेक में अप्लाई किया होगा उसमें भी बच्चों रिजल्ट राउंड 1 के धीरे-धीरे अब पब्लिश होना स्टार्ट हो चुके हैं। काफी सारे बच्चों को बायोटेक्नोलॉजी चाहिए था तो बायोटेक्नोलॉजी बच्चों कोर्स आपको यहीं मिलेगा। काफी सारे बच्चों को बी आर्किटेक्चर भी चाहिए था, वो यहीं पे मिलेगा। लेकिन अगर बच्चों आपको इससे भी बेहतर कॉलेज चाहिए, मान लीजिए आपको चाहिए आईपी यूनिवर्सिटी, आपको आईपी यूनिवर्सिटी यानी कि इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी यानी दिल्ली से अगर आपको बायोटेक्नोलॉजी चाहिए और आपने सीयूईटी का एग्जाम दिया हुआ है तो दिल्ली के कॉलेजेस इससे यूपी टेक से कई गुना ज्यादा बेहतर होते हैं। तो इसके लिए भी आप क्या करिए, हमसे कॉन्टैक्ट करिए, मैं आपको प्रोसेस बताऊंगा। और उस प्रोसेस का बच्चों आज लास्ट डेट है, तो आज लास्ट डेट है, तो आप इस प्रोसेस को कंप्लीट करें। तो आपके लिए मैं सारी बातें आपको डिस्क्राइब भी करूँगा। आई थिंक बच्चों यहाँ तक आपको बहुत अच्छे से मैंने बातें क्लियर कर दी। तो यहाँ आपके लिए मैं वीडियो एंड करता हूँ। और जिन बच्चों को भी अभी कॉलेज कौन से चाहिए वो मैंने आपको बता दिया। अगर आपको कॉलेज कौन से चाहिए, जैसे अगर आपको बायोटेक्नोलॉजी चाहिए तो उसके लिए बच्चों आप उनको इन्फॉर्म करिए। बी आर्किटेक्चर अगर आपको करना है, ये सब कोर्सेज बच्चों आपको आईपी यूनिवर्सिटी से मिल जाएंगे। और आईपी यूनिवर्सिटी की आज लास्ट डेट है, तो जो भी बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को शेयर करें और आपको दूसरे कोर्सेज में भी एडमिशन मिल सकता है। और वो एडमिशन आप यूपीटेक्स के कॉलेजेस से भी ले सकते हैं, आईपी यूनिवर्सिटी से भी ले सकते हैं। तो थैंक यू बच्चों, मेरे ख्याल से आपको ये आ, समझ में आ गया होगा किस तरह से मैंने अपनी बातों को एक्सप्लेन किया। तो मैं अपने वीडियो को यहीं पे विराम देता हूँ। धन्यवाद।